चौबीस। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, विचार सागर मंथन कर, विचार सागर मंथन कर एक ऐसी टॉपिक निकालो, एक ऐसी टॉपिक निकालो जो सब जगह एक ही टॉपिक पर भाषण चले, जो सब जगह एक ही टॉपिक पर भाषण चले। यही है तुम्हारी यूनिटी, यही है तुम्हारी यूनिटी। ये ऐसा हुआ भी है, जो बाबा आज कह रहे हैं ना, ये ऐसा हुआ भी, और एक बार नहीं कई बार हुआ है। सन 2012 में टॉपिक रखा था one God one world family. एक ही समय पर देश के कैपिटल, मतलब स्टेट्स के कैपिटल, तो जैसे भोपाल है, लखनऊ है, चेन्नई है, स्टेट्स के जो कैपिटल हैं, दिल्ली है, एक ही समय पर, एक ही टाइम पर प्रोग्राम आ रहा था, एक ही विषय पर, है ना। और देश विदेश के भी पहुंचे थे उसमें, विदेश की दीदियां भी पहुंचे थे, देश के भी पहुंचे थे। तो बहुत अच्छा वो दिख लग रहा था। और सिस्टर शिवानी और कनुप्रिया उस प्रोग्राम को, मतलब टीवी चैनल उनका तो था ही, तो उसको वो कोऑर्डिनेट कर रहे थे। बाकी तो पूरी टीम मधुबन से ही कोऑर्डिनेट हो रही थी, लेकिन जो टेलीकास्ट हो रहा था अदर अदर चैनल्स पर, तो वो आस्था, संस्कार, ब्रह्मा कुमारी का चैनल, पीस ऑफ माइंड, तो वो सब की अभी आपको ले चलते हैं लखनऊ, अभी आपको ले ले चलते हैं चेन्नई, इस तरह से एक ही टॉपिक पर। तो बाबा कहते हैं तब क्या होगा, तब तुम्हारी यूनिटी का पता चलेगा। अच्छा, प्रश्न है, कौन सी मेहनत करते करते, कौन सी मेहनत करते करते तुम बच्चे पास विद ऑनर हो सकते हो? नष्टो मोहा शरीरी। और और कौन सी मेहनत करते करते तुम बच्चे पास विद ऑनर हो सकते हो? चलो बाबा ने कहा आंसर है कर्म बंधन से अतीत बनो।
अर्थात कर्म किया, फिर उस कर्म के भाव से न्यारे, चाहे अच्छा हुआ चाहे कैसा भी हुआ, बाबा बैठा है, मैं ट्रस्टी हूँ। यदि खराब भी हुआ और वो आपके मन में गिल्टी कॉन्शियस है आप, तो भी, तो वो भी गलत है, है ना। अच्छा हुआ उसमें भी यदि आप कॉन्शियस हैं तो वो भी नहीं होना चाहिए। तो बाबा ने कहा, बाबा ने ट्रस्टी बन जाओ, तो कर्म बंधन से अतीत बनो। जब किसी से बात करते हो तो आत्मा भाई समझ भाई को देखो। जब किसी से बात करते हो तो आत्मा भाई समझ भाई को देखो। बाप से सुनते हो तो भी बाप को भ्रकुटी में देखो, तो भी बाप को भ्रकुटी में देखो। भाई भाई की दृष्टि से वह स्नेह और संबंध पक्का हो जाएगा। भाई भाई की दृष्टि से वह स्नेह और संबंध पक्का हो जाएगा। यही मेहनत का काम है। इससे ही पास विद ऑनर बनेंगे। कितनी बढ़िया युक्ति बाबा बता रहे हैं कि आपको धर्मराज के आगे आंखें भी नहीं झुकानी पड़ेंगी, पास विद ऑनर बनेंगे इस युक्ति से कि आत्मिक भाई भाई की दृष्टि रखो। ऊंच पद पाने वाले बच्चे यह पुरुषार्थ अवश्य करेंगे। ऊंच पद पाने वाले बच्चे यह पुरुषार्थ अवश्य करेंगे। अच्छा, ओम शांति। मीठे मीठे बच्चों को समझाया गया है, यह है मृत्यु लोक, उसकी भेंट में अमर लोक भी है। भक्ति मार्ग में दिखाते हैं, शंकर ने पार्वती को अमर कथा सुनाई।
अब अमर लोक में तो तुम जाते हो, शंकर को, शंकर तो कथा सुनाते नहीं। अच्छा चलो अमर कथा सुनाई तो सिर्फ एक ही पार्वती को सुनाई, इसका अर्थ क्या है? पार्वतियां कौन है? पारवतन से आई हुई आत्माएं। पारवतन अर्थात परम धाम से आई हुई आत्माओं को शिव बाबा अभी अमर कथा सुना रहे हैं। तो बाबा कहते हैं कथा सुनाने वाला ज्ञान सागर एक ही बाप है। शंकर कोई ज्ञान सागर नहीं जो कथा सुनाएंगे। ऐसी ऐसी बातों पर तुम बच्चों को समझाना है। काल पर जीत कैसे पाई जाती है, यह जो नॉलेज है वह अमर बनाती है। इससे फिर आयु बढ़, बड़ी होती है। वहां काल होता नहीं, अकाले मृत्यु नहीं होती। क्यों? क्योंकि यहाँ हमने एक एक चीज सफल की हुई होती है, अपना संकल्प सफल किया होता है, तो कभी भी हार्ट अटैक नहीं आएगा ना। संकल्प और हार्ट का एक कनेक्शन है ना। तो बाबा बाबा ने एक बार ही बताया था मुरली में, धन सफल किया, तन सफल किया, मन सफल किया, समय सफल किया, तो उसका क्या रिजल्ट में पदम गुणा होके मिलता है। समय सफल किया तो कभी भी असफल नहीं होंगे, सफलता भव का वरदान मिल जाएगा। तन को ईश्वरीय कार्य में लगाया तो निरोगी भव का वरदान मिल जाएगा। मन को ईश्वरीय कार्य में लगाया तो डिप्रेशन, जो मानसिक बीमारियां हैं उनसे फ्री हो जाएंगे ना, इमोशंस कंट्रोल में होंगे। मन को यदि ईश्वरीय कार्य में लगाया, धन को ईश्वरीय कार्य में लगाया तो कभी भी किसी के आगे मांगना नहीं पड़ेगा, कभी बेबस नहीं होंगे, हमेशा भरपूर होंगे। क्योंकि हर चीज का बीज तो हम यहाँ ही बोते हैं ना, बैंक तो यही है संगम युग पे, और कहीं पे तो बैंक है ही नहीं है। तो बाबा कहते हैं काल पर जीत कैसे पाई जाती है, या जो नॉलेज है वह अमर बनाती है, इससे आयु बड़ी होती है। वहां काल होता नहीं। यहाँ तुम पांच विकारों अथवा रावण रावण पर जीत पाने से राम राज्य अथवा अमर लोक के मालिक बनते हो। मृत्यु लोक में है रावण राज्य, अमर लोक में है राम राज्य। देवताओं को कभी काल नहीं खाता, वहां काल के जमघट होते नहीं। <laughs> काल के मतलब यमराज के दूत कहते हैं ना, काले काले जमघट आते हैं, पकड़ के ले जाते हैं। बाबा कहते हैं सतयुग में ऐसा कुछ नहीं होता। तो यह टॉपिक भी बहुत अच्छी है, मनुष्य काल पर विजय कैसे चक्र सकते, कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आजकल लोगों को डर भी रहता है ना, मृत्यु का भय। हमारे यहाँ एक बुक है छोटी सी, मृत्यु को कैसे जीते। यह सारी ज्ञान की बातें। भारत अमरलोक था, कितनी बड़ी आयु थी। सर्प का मिसाल भी सतयुग के लिए है कि एक खाल छोड़ दूसरी लेते हैं और बिना दर्द के खुशी खुशी। तो इसको कहा जाता है बेहद का वैराग्य। सर्प भी खुश होता है कि एक काल खाल छोड़ के दूसरा उसको अपने आप आ जाता है। तो सतयुग में भी जब शरीर छोड़ते हैं तो खुशी होती है कि मैं नया वस्त्र पहनूंगा, क्योंकि अटैचमेंट नहीं है ना बिल्कुल। तो बाबा कहते हैं इसको कहा जाता है बेहद का वैराग्य। जानते हैं सारी दुनिया का विनाश होने वाला है, यह पुराना शरीर भी छोड़ना है, यह चौरासी जन्मों की पुरानी खाल है। अमर लोक में ऐसे नहीं होता। वहां फिर समझते हैं अब शरीर बड़ा जर्जरीभूत हो गया है, इसे छोड़ नया शरीर लेंगे। सतयुग में ऐसे सोचते हैं भाई अभी पुराना कपड़ा हो गया, अभी नया लेना है, नया शरीर लेंगे। फिर साक्षात्कार भी होता है। समझ को ही साक्षात्कार कहा जाता है। हमारी अब नई खाल तैयार हुई है, पुरानी को अब छोड़ना है। वहां भी ऐसे ही होता है। उनको कहा ही जाता है अमर लोक, जहां काल आता नहीं। क्योंकि काल भी यदि हमें बिना बताए आए, मतलब हमारे अनुसार ना आए, तो वो भी तो काल बड़ा हो गया ना। फिर विश्व महाराजा से तो परमिशन लेनी पड़ेगी ना, जीवन मुक्त स्थिति वालों से तो परमिशन लेनी पड़ेगी ना यदि काल आए तो। तो बाबा कहते हैं वहां पर काल कभी आता नहीं, अपने आप ही संकल्प आता है कि अभी समय पूरा हो गया, अब ये शरीर छोड़ना है। इसलिए काल को जीतने वाले हम बनते हैं। तो बाबा कहते हैं आप ही समय पर शरीर छोड़ देते हैं। कछुए का मिसाल भी यहाँ का है, काम करके फिर अंतर्मुखी हो जाता है। इस समय की मिसाल फिर भक्ति मार्ग में कॉपी करते हैं, परंतु सिर्फ कहने मात्र।
समझते कुछ भी नहीं कि कछुए का इसको क्या है अर्थ, समझते कुछ भी नहीं। अभी तुम समझते हो राखी उत्सव, दशहरा, दीपमाला, होली आदि सब इस समय के हैं। ये सारे त्योहार संगम युग से निकले हुए हैं, सब इस समय के हैं जो भक्ति मार्ग में चले हैं। तो यह बातें सतयुग में होती नहीं ना। राखी पवित्रता का त्योहार, पवित्र भाव में बनना है, है ना। दशहरा, अभी हम रावण को खत्म करते हैं। दीपमाला, अभी आत्मा का सच्चा सच्चा दीपक जग रहा है ना, मतलब दीपक तो ऑलरेडी जगा ही हुआ है, उसकी लो थोड़ी कम हो गई तो बाबा की याद से प्रकाशित हो रहा है। हाँ, होली, होली भी पवित्रता और होली मतलब विकारों को मैंने भस्म किया, पास्ट इज पास्ट, बुराइयों को मैंने जलाया। हाँ, तो ये ये सारे बाबा कहते हैं त्योहार सब संगम युग के हैं। तो यह बातें सतयुग में होती नहीं, यह ऐसी ऐसी टॉपिक लिखो। मनुष्य काल पर जीत कैसे पहन सकते हैं, आज बाबा टॉपिक कह रहे हैं मनुष्य काल पर जीत कैसे पहन सकते हैं, मृत्यु लोक से अमर लोक में कैसे जा सकते हैं। ऐसी बातों पर समझाने के लिए पहले लिखना पड़ता है। ऐसे देखा जाए हमारा जो कल का टॉपिक था ना, पावरफुल पावरफुल थिंकिंग अगेट, ये भी तो इसी से रिलेटेड है ना। सतयुग के लिए कैसे जा सकते हैं, सतयुग में कैसे जा सकते हैं। तो बाबा कहते हैं मृत्यु लोक से अमर लोक में कैसे जा सकते हैं, ऐसी बातों पर समझाने के लिए पहले लिखना पड़ता है। जैसे नाटक की स्टोरी लिखते हैं, आज फलाना नाटक है, तुम्हारी भी पॉइंट्स की लिस्ट हो, आज इस टॉपिक पर समझाया जाएगा। रावण राज्य से दैवी राज्य में कैसे जा सकते हैं, समझानी तो भल एक ही है। चाहे नर्क से सतयुग में कैसे जा सकते हैं, मृत्यु लोक से अमर लोक में कैसे जा सकते हैं, रावण राज्य से राम राज्य में कैसे जा सकते हैं। बाबा कहते हैं समझाने तो भल एक ही है, परंतु भिन्न भिन्न टॉपिक सुनने से खुशी होगी कि बेहद के बाप से बेहद का वर्षा कैसे मिलता है। जैसे सन्यासियों का अखबार में पड़ता है, आज 125वां यज्ञ रचा है, उसमें यह यह सुनाएंगे। यहाँ तो बाप कहते हैं मैं एक ही बार यज्ञ रचता हूँ जिसमें सारी पुरानी दुनिया स्वाहा हो जाती है।
वह तो बहुत यज्ञ रचते हैं, जुलूस आदि करते हैं। यहाँ तो तुम जानते हो, वो तो बहुत यज्ञ रचते हैं, जुलूस करते हैं। यहाँ तो तुम जानते हो यह रुद्र शिव बाबा का एक ही यज्ञ है जिसमें सारी पुरानी दुनिया स्वाहा हो जाती है। मतलब इस यज्ञ के बाद, इस यज्ञ को करने के बाद सतयुग आता है। इस यज्ञ में हम अपना तन मन धन लगाते हैं, अर्थात हम अपना विकर्म विनाश करते हैं, है ना। तो बाबा का भाव यहाँ ये है। और फिर योग अग्नि से, यज्ञ में क्या होता है, योग अग्नि प्रज्वलित होती है ना, तो याद में भी हम क्या करते हैं, याद में भी योग अग्नि, जिससे कि हम अपनी आत्मा में जो विकार है उसको भस्म करते हैं। तो बाबा कहते हैं जिसमें सारी पुरानी दुनिया स्वाहा हो जाती है और नई दुनिया की स्थापना हो जाती है और तुम जाकर देवता बन जाते हो। यह भी बाप तुमको समझाते हैं। रचयिता बाप ही आकर अपना और रचना के आदि मध्य अंत का सारा नॉलेज देते हैं और राजयोग भी सिखाते हैं। सतयुग में है ही पवित्र देवताएं, वह राजाई भी करते हैं। उसको कहा जाता है आदि सनातन देवी देवता धर्म। यह भी टॉपिक रख सकते हो कि आदि सनातन सतयुगी देवी देवता धर्म की स्थापना कैसे हो रही है। बाबा कहते हैं ये भी टॉपिक रख। आज बाबा हमारा एक प्रोग्राम हुआ ना, <laughs> अब बाबा नेक्स्ट के लिए मोटिवेट कर रहे हैं कि ये भी टॉपिक रख सकते हो कि आदि सनातन सतयुगी देवी देवता धर्म की स्थापना कैसे हो रही है, विश्व में शांति कैसे स्थापन होती है, आकर समझो। परम पिता परमात्मा के सिवाय विश्व में शांति स्थापन करने की राय और कोई भी दे नहीं सकते। राय देने वाले को भी प्राइज मिलती है। विश्व में शांति स्थापन करने की प्राइज कैसे और कौन देते हैं, यह भी टॉपिक है। ऐसे विचार सागर मंथन कर टॉपिक निकालनी चाहिए। ऐसा प्रबंध हो जो सब जगह एक ही टॉपिक हो, सब सबका कनेक्शन रहेगा, सब जगह एक ही टॉपिक हो, एक ही समय पर। ऐसी लिस्ट बनाकर पहले इशारा दे देना चाहिए, फिर समाचार दिल्ली में आना चाहिए।
सबको मालूम पड़ जाए कि सब जगह ऐसा भाषण चला, इसको कहा जाता है यूनिटी। अभी कई बारी मैंने ये ऑब्जर्व किया कि जैसे हम लोगों के जो टॉपिक्स होते हैं ना, संकल्प से सिद्धि, ये शिवानी बहन ने कोरोना के टाइम पे शुरू किया था, संकल्प से सिद्धि। अभी गवर्नमेंट के भी इस टॉपिक पर प्रोजेक्ट आए हैं, है ना, ऐसा कुछ सिद्ध, संकल्प से सिद्धि इस तरह का है। हाँ। हम्म। तो बाबा कहते हैं उन्हों को भी पता चले, अच्छा है, अच्छे, अच्छे कार्य के लिए यूज हो रहा है ना, तो अच्छा है। तो बाबा कहते हैं ऐसे विचार सागर मंथन कर टॉपिक निकालने चाहिए, ऐसा प्रबंध हो जो सब जगह एक ही टॉपिक हो, सबका कनेक्शन रहेगा, सारी दुनिया, हाँ, सबको मालूम पड़ जाए कि सब जगह ऐसा भाषण चला, इसको कहा जाता है यूनिटी। और ये प्रोग्राम भी हुआ उस समय 2012 में, और साथ में एक एक लाख की सभा भी थी, बहुत बड़े मेगा रूप से वो प्रोग्राम हुआ था, one God one world family. और फिर मधुबन से भी दादियां कहीं, जैसे गुलजार दादी थे यहाँ पे, निर्वैर भाई अहमदाबाद में थे, ऐसे मधुबन से भी बड़ी बड़ी दादियां, विदेशों से भी दीदियां आए थे। बहुत बढ़िया प्रोग्राम। हाँ, 2012 में ही। तो बाबा कह, हाँ, हाँ चिराग, तो बाबा कहते इसको कहा जाता है यूनिटी। सारी दुनिया में इस समय डिसयूनिटी है। राम राज्य का गायन है, शेर गऊ इकट्ठा जल पीते हैं। त्रेता में ऐसा गायन है तो सतयुग में क्या नहीं होगा। बाकी शास्त्रों में तो अनेक कथाएं लिख दी हैं, तुम तो बाप से एक ही कथा सुनते हो। दुनिया में ढेर कथाएं बनाते रहते हैं। द्वापर से लेकर कलयुग तक जो भी शास्त्र आदि चलते हैं वहां तो वह होते नहीं। भक्ति मार्ग की सब बातें पूरी हो जाती हैं। यहाँ तो तुम जो कुछ भी देखते हो वह सब है इविल। उसको देखते हुए ना देखो, सुनते हुए ना सुनो। अब जो बाप समझाते हैं वही बुद्धि में रखो। हम संगम योगी ब्राह्मण कितने ऊंचे, देवताओं से भी ऊंचे। इस समय हम ईश्वरी औलाद हैं, धीरे धीरे वृद्धि को पाते रहते हैं। इतनी सहज बात भी किसकी बुद्धि में नहीं आती है। हम ईश्वरी संतान हैं तो जरूर स्वर्ग के मालिक होने चाहिए।
क्योंकि वह बाप स्वर्ग की स्थापना करते हैं। करोड़ों वर्ष कह देने कारण कोई बात याद नहीं रहती है, बाप आकर याद दिलाते हैं। यह तो पांच हजार वर्ष की बात है। तुम देवी देवता थे, अब फिर तुमको वही बनाता हूं। सम्मुख सुनने से कितनी खुशी और रिफ्रेशमेंट आ जाती है। बच्चे जो सयाने हैं, समझू हैं, उनकी बुद्धि में आता है हमको बाप से वर्षा तो जरूर लेना है। बाप नई दुनिया रचते हैं तो जरूर हम भी नई दुनिया में होने चाहिए। हमारा पिता इतना बढ़िया क्रिएट कर रहा है तो हम भी जरूर उसमें आए। एक बाप के तो सब बच्चे हैं, सबका धर्म, सबके रहने का स्थान, आना जाना ये भिन्न भिन्न हो सकता है। जैसे कैसे आकर मूल वतन में निवास करते हैं, यह भी बुद्धि में है। मूल वतन परम धाम में सिजरा है, सूक्ष्म वतन में सिजरा नहीं दिखा सकते। वहां जो कुछ दिखाते हैं वह सब है साक्षात्कार की बातें। यह सब ड्रामा में नोंद है। फिर सूक्ष्म वतन में भी जाते हैं, वहां मूवी चलती है। परम धाम में साइलेंस है। बीच में मूवी का भी ड्रामा बनाया था, आवाज नहीं, मूव ओनली मूवमेंट। फिर टॉकी बना है। साइलेंस का तो ड्रामा बन ना सके। बच्चे जानते हैं हम साइलेंस में कैसे रहते हैं। जैसे वहां आत्माओं का सिजरा है, वैसे यहाँ मनुष्यों का है। तो ऐसी ऐसी बातें बुद्धि में रख तुम भाषण कर सकते हो। फिर भी, फिर भी पढ़ाई में टाइम लगता है। करके यह भी समझ जाए, परंतु याद की यात्रा कहाँ जिससे धारणा और खुशी हो। चलो ज्ञान मिल गया, कोर्स कर लिया, लेकिन याद भी चाहिए, धारणा भी चाहिए जिससे खुशी हो। अभी तुम यथार्थ रीति योग सीख रहे हो। बच्चों को समझाया है, सबको भाई भाई देखो। आत्मा का तख्त तो यह है, इसलिए भागीरथ बाबा का सिंहासन भी मशहूर है। जब किसी को समझाते हो तो भी ऐसे समझो कि हम भाइयों को समझाते हैं। यही दृष्टि रहे, इसमें ही भारी मेहनत है। मेहनत से ही ऊंच पद मिलता है। बाप भी ऐसे देखेंगे, बाप की नजर भी भ्रकुटी के बीच में जाएगी। आत्मा तो छोटी बिंदी है, सुनती भी वही है। तुम बाप को भी भ्रकुटी के बीच में देखेंगे।
बाबा भी यहाँ है तो भाई अर्थात ब्रह्मा की आत्मा भी यहाँ है। ऐसे बुद्धि में रहने से तुम भी जैसे ज्ञान सागर के बच्चे ज्ञान सागर बन जाते। बाबा भी बैठा है, ब्रह्मा भी बैठा है, और बाबा को देख रहे, शरीर को नहीं देख रहे। ऐसा समझने से तुम बच्चे ज्ञान सागर के बच्चे बन जाते हो। तुम्हारे लिए तो बहुत सहज है। गृहस्थ व्यवहार में रहने वालों के लिए यह अवस्था जरा मुश्किल है, लेकिन अभी हम गृहस्थी नहीं है, ट्रस्टी है ना। तो सुदेश दीदी ने बताया ना, मेरा अपन आया मतलब गृहस्थी, बाबा का है मतलब ट्रस्टी। तुम्हारे लिए तो बहुत सहज है। गृहस्थ व्यवहार में रहने वालों के लिए यह अवस्था जरा मुश्किल है। सुनकर घर चले जाते, वहां का वातावरण ही और है, यहाँ सहज है। बाबा युक्ति बहुत सहज बताते हैं कि बच्चे अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो। यह भी भाई है। इस दृष्टि से कर्म बंधन से अतीत हो जाएंगे। शरीर को देखेंगे कर्म बंधन बनेगा, आत्मा को देखेंगे तो कर्म बंधन से अतीत हो जाएंगे, मतलब न्यारे हो जाएंगे। शरीर भी भूल जाता है, सिर्फ बाप ही याद रहता है। इसमें मेहनत करते रहेंगे तब पास विद ऑनर होंगे। ऐसी अवस्था में बिरला ही कोई रहता है। विश्व का मालिक भी वही बनते हैं। आठ रत्नों की माला है ना, तो पुरुषार्थ करना है। ऊंच पद पाने वाले कैसे भी करके पुरुषार्थ जरूर करते होंगे। जिनको ऊंच पद पाना है, बाबा कहते कैसे भी करके, मतलब उनके पास में भी, भी परिस्थितियां आती हैं ना, लेकिन पुरुषार्थ जरूर करते होंगे। इसमें दूसरी कुछ भी बातें निकलती नहीं है। भाई भाई की दृष्टि, स्नेह और संबंध हो जाता है, दृष्टि वह जम जाती है। इसलिए बाप कहते हैं तुमको बहुत गुई गुई बातें सुनाता हूँ। इसमें अभ्यास करना मेहनत का काम है। यहाँ भी बैठे हो तो अपने को आत्मा समझो, यहाँ भी बैठे हो तो अपने को आत्मा समझो। आत्मा ही सुनती है। सुनने वाली आत्मा को तुम देखते हो। मनुष्य तो कह देते कि आत्मा निर्लेप है, बाकी क्या शरीर सुनता है, यह तो रॉन्ग है। बाकी क्या शरीर सुनता है? नहीं, ये तो रॉन्ग है। बाप तुमको गोई गोई बातें सुनाते हैं, मेहनत तो बच्चों को करनी है। जो कल्प पहले बने थे वह मेहनत जरूर करेंगे, अपना अनुभव भी सुनाएंगे। ऐसे हम सुनाता सुन, सुनता सुनाता हूँ, आदत पड़ गई है। आत्मा को ही सुनाते हैं। बाबा कहते ये आदत पड़ जाएगी आत्मा को देखने की, आत्मा को सुनाने की, आत्मा से बात करने की। ऐसे ये है मन मना भव। फिर वह उनको वह उनको कहते हैं मन मना भव, अर्थात बाप को याद करो। मतलब आत्मिक स्मृति रहेगी तो ऑटोमेटिकली पिता की याद तो रहेगी ही ना। हाँ, लेकिन नहीं नहीं, आत्मिक स्मृति रहेगी तो तो ऑटोमेटिकली परमात्मा की स्मृति रहेगी। यहाँ ये है। तो बाबा ने कहा, हाँ, जो कल्प पहले बने थे वो मेहनत जरूर करेंगे, अपना अनुभव भी सुनाएंगे। ऐसे हम सुनता सुनाता हूँ, टेब पड़ गई है। जो कल्प पहले बने थे वो उनका पुरुषार्थ अभी से ऐसा लग पड़, चलेगा और उनको आदत पड़ जाएगी आत्मिक दृष्टि रखने की। टेब पड़ गई, आदत पड़ गई है। आत्मा को ही सुनाते हैं, डैश मन मना भव। फिर वह उनको वह उनको कहते हैं मन मना भव, अर्थात बाप को याद करो। ये बाबा ने क्लियर किया, आत्मा को याद करो नहीं, बाप को याद करो। यह गुप्त मेहनत है, यह गुप्त मेहनत है। जैसे पढ़ाई भी एकांत में झाड़ के नीचे जाकर पढ़ते हैं, वह है स्थूल बात ना। घर में कई बारी मेहमान होते थे, एग्जाम है, छत पे जाके अलग कमरे में जाके पढ़ते थे। तो बाबा कहते हैं वह है स्थूल बात, यह तो प्रैक्टिस करने की बात है, चलते फिरते प्रैक्टिस करने की बात है। दिन प्रतिदिन तुम्हारी यह प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी। तुम नई नई बातें सुनते हो ना, जो तुम अभी सुनते हो वह फिर नए नए आकर सुनेंगे। कोई कहते हैं हम देरी से आए, अरे तुम तो और ही फर्स्ट क्लास गोई गोई बातें सुनते हो। जो पुरुषार्थ करने से ही ऊंच पद मिलता है और ही अच्छा है। माया तो पिछाड़ी तक छोड़ती नहीं है, सुन लो।
बाबा कहते हैं माया तो पिछाड़ी तक छोड़ती नहीं है। ये नहीं कि हम बाबा के बन गए तो माया नहीं आएगी, माया की लड़ाई चलती रहेगी जब तक तुम जीत पहनो, फिर अनायास ही तुम चले जाएंगे परम धाम। जो जितना याद करेंगे समझेंगे हम जाते हैं बाप के पास, शरीर छोड़ देते हैं। बाबा ने देखा है ऐसे ब्रह्म में लीन होने का लक्ष्य रखने वाले जब शरीर छोड़ते हैं तो सन्नाटा हो जाता है। बाकी मोक्ष तो कोई पाता नहीं है, ना वापस ही जाते हैं। नाटक में तो सब एक्टर्स चाहिए ना, अंत में सब आ जाते हैं, सारे संसार की आत्माएं स्टेज पर आ जाती है। जब एक भी नहीं रहेगा तब वापस जाएंगे। परम धाम में एक भी नहीं होगा तब यहाँ से सब वापस जाएंगे। जो भी मनुष्य मात्र हैं सब चले जाएंगे, बाकी थोड़े बचेंगे। वह कहेंगे सबको सी ऑफ किया। हाँ? जो भी मनुष्य मात्र है सब चले जाएंगे, बाकी थोड़े बचेंगे। वह कहेंगे जो थोड़े बचेंगे वह कहेंगे सबको सी ऑफ किया। इस समय सत्युग की स्थापना हो रही है, क्योंकि क्रिए नई दुनिया की जन्म देने वाली आत्माएं तो आ ही जाएंगी ना। इस समय सत्युग की स्थापना हो रही है। कितने करोड़ों मनुष्य हैं, सबको हम सी ऑफ कर फिर अपनी राजधानी में चले जाएंगे। वो लोग तो करके चालीस पचास को सी ऑफ करते होंगे, तुम कितनों को सी ऑफ करते हो? करोड़ों आत्माओं को तुम <laughs> सी ऑफ करते हो, है ना। अभी सभी आत्माएं मच्छरों सदृश चली जाएंगी शांति धाम सब। और बाबा कहते तुम सी ऑफ करोगे। सोचो अंतिम दृश्य वो कैसा होगा, उनको विदाई दोगे। तुम आए हो साथ ले जाने और सबको भेजने के लिए। तुम्हारी बातें बड़ी वंडरफुल है। इतने करोड़ों मनुष्य जाएंगे, उनको सी ऑफ करेंगे। लेकिन कौन सी आत्माएं? जो जड़ वाली आत्माएं हैं, जो आदि रतन है, वो आत्माएं है ना। क्योंकि जड़ वाली ही आत्माएं सत्युग की शुरुआत में आती है ना। तो बाबा कहते हैं यह भी तुम्हारी बुद्धि ही काम करती है। धीरे धीरे सिजरा बड़ा हो जाएगा, फिर रुंड माला रुद्र माला बन जाएगी।
फिर रुंड माला रुद्र माला बन जाएगी। मतलब सारे संसार की आत्माएं तो शिव के बच्चे हैं ना, तो वो रुद्र माला है। रुंड, रुंड किसको कहते हैं? सिर को कहते हैं। तो सब आत्माएं शरीर छोड़ेंगी तो फिर वो आत-, रुंड माला रुद्रमाला बन जाएगी। यह बात तुम्हारी बुद्धि में है कि रुद्रमाला रुंडमाला कैसे बनती है और रुंडमाला रुद्रमाला कैसे बनती है। इसलिए रुंडमाला किसके दिखाई गई है भक्ति मार्ग में? रुंडमाला काली जी को दिखाई, काली माता जी को दिखाई गई। हाँ, अभी मैं जल्दी करती हूँ क्योंकि मधुबन के एक भाई है, उनको जाना है, उनको अपना अनुभव सुनाना है, उनकी ट्रेन है। फिर बाद में इस विषय पे बात करेंगे। तो बाबा कहते हैं यह बात तुम्हारी बुद्धि में है, तुम्हारे में भी जो विशाल बुद्धि है वही इस बात को समझ सकते हैं। अनेक प्रकार से बाप समझाते रहते हैं याद करने के लिए। हम रुद्रमाला में जाकर रुंडमाला में आएंगे, फिर नंबरवार आते रहेंगे। कितनी बड़ी रुद्रमाला बनती है। इस ज्ञान को कोई भी नहीं जानते हैं, शुरू से लेकर इस ज्ञान को कोई जानते नहीं। तुम संगम युगी ब्राह्मण ही जानते हो। इस संगम युग को याद करो तो सारी नॉलेज तुम्हारी बुद्धि में आ जाएगी। तुम हो लाइट हाउस, सबको ठिकाने पर लगाने वाले, सबको ठिकाना देने वाले। तुम कैसे अच्छे लाइट हाउस बनते हो। ऐसी कोई बात नहीं है जो तुमसे लागू ना होती हो। तुम सर्जन भी हो, तुम सराफ भी हो, तुम धोबी भी हो। सभी खूबियां विशेषताएं तुम्हारे में आ जाती हैं। सर्जन भी हो, सराफ भी हो, बिजनेस भी करते हो, तुम धोबी भी हो, बाबा के साथ बिजनेस करते ना। महिमा तुम्हारी भी हो जाती है, परंतु नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। सर्जन भी नंबरवार होते हैं, सराफ भी नंबरवार होते हैं। जैसे जैसे कर जैसे जैसे कर्तव्य करते हो ऐसा ऐसा गायन होता है। बाप तो डायरेक्शन देते हैं, उस पर विचार करना, सेमिनार करना तुम बच्चों का काम है। आज बाबा ने नेक्स्ट के लिए डायरेक्शन दे दिया।
बाबा कोई मना नहीं करते हैं। अच्छा, बहुत सुनाने से क्या फायदा? बाप कहते हैं मन मना भव। बाबा तुम्हें कितना तरावटी माल खिलाते हैं, कितना तरावटी माल खिलाते हैं। सुबह सुबह ये माल बाबा हमको देते हैं, सारा दिन कितना फ्रेशनेस रहती है ना, रिफ्रेश हो जाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग।
गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा,
धारणा
वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा,
प्यारा बाबा, थैंक यू
धारणा के लिए मुख्य
शुक्रिया।
बाबा, वाह बाबा वाह।
सार, धारणा के लिए मुख्य सार, सदा नशा रहे कि हम संगम युगी ब्राह्मण देवताओं से भी ऊंच हैं, देवताओं से भी ऊंच हैं, क्योंकि अभी हम ईश्वरीय औलाद हैं, क्योंकि अभी हम ईश्वरीय औलाद हैं। हम मास्टर ज्ञान सागर हैं। सभी खूबियां इस समय हमारे में भर रही हैं, सभी खूबियां इस समय हमारे में भर रही हैं। सेकंड पॉइंट, जो बाप समझाते हैं वही बुद्धि में रखना है। जो बाप समझाते हैं वही बुद्धि में रखना है, बाकी कुछ भी सुनते हुए ना सुनो, देखते हुए ना देखो। Hear no evil, see no evil, वही बुद्धि में रखना है। बाकी कुछ सुनते हुए नहीं सुनो, देखते हुए नहीं देखो। कितना बढ़िया पॉइंट। अच्छा, वरदान है ईश्वरीय सेवा द्वारा, ईश्वरीय सेवा द्वारा वैरायटी मेवा प्राप्त करने वाली अधिकारी आत्मा भव।
ईश्वरीय सेवा द्वारा वैरायटी मेवा प्राप्त करने वाली अधिकारी आत्मा भव। हाँ, इसलिए आज वरदान भी बाबा वही दे रहे हैं। डिटेल कहा जाता है करो सेवा तो मिले मेवा, है ना? खाया ना सभी ने मेवा। ईश्वरी ज्ञान देना ही ईश्वरीय सेवा है। जो यह सेवा करते हैं उन्हें अतीन्द्रिय सुख का, शक्तियों का, खुशी का वैरायटी मेवा मिलता है। आप ब्राह्मण ही इसके अधिकारी हो, क्योंकि आपका काम ही है ईश्वरी पढ़ाई पढ़ना और पढ़ाना, जिससे ईश्वर के बन जाए। तो ऐसी ईश्वरी सेवा करने से ईश्वरी फल के अधिकारी बन गए। इसी नशे में रहो ना। अपने गुणों के द्वारा सेवा करना, विशेषताओं के द्वारा सेवा करना, दूसरों का अनुभव होना, तो ये भी तो भाग्य जमा करना है। अच्छा, स्लोगन है वो मधुबन के भाई को, दीदी को बोल। स्लोगन है, बाप के साथ रहकर कर्म करो तो डबल लाइट रहेंगे। बाप के साथ रहकर कर्म करो तो डबल लाइट रहेंगे। अच्छा, आज अव्यक्त इशारे एटीन्थ पॉइंट। बेगमपुर का बादशाह अर्थात सर्व शक्तियों के खजाने का मालिक। अभी रहने दो, कल का बाद में सुनाएंगे। खुशियों का खजाना ब्राह्मण, ब्राह्मणों का जन्म सिद्ध अधिकार है। इस अधिकार के कारण ही आज श्रेष्ठ आत्माओं के नाम और रूप का सत्कार होता रहता है। ऐसे बेगमपुर के बादशाह जिन्हों का नाम लेने से ही अनेक आत्माओं के अल्पकाल के लिए दुख दूर हो जाते हैं, जिनके चित्रों को देखते चरित्रों का गायन करते हैं और दुखी आत्मा खुशी का अनुभव करने लगती है, ऐसे चैतन्य आप स्वयं बेगमपुर के बादशाह हो। क्यों? क्यों ऐसा अनुभव होता है? क्योंकि आप सर्व खुशियों के खजाने का मालिक हो, राइट? और खुशी के खजाने का मालिक कब होंगे? जिसके पास खजाना है उसको उसके साथ रहेंगे, है ना? हाँ, अच्छा, ओम शांति। अभी हमारे बीच में प्रकाश भाई आए हुए हैं माउंट आबू। हाँ, हम सबका प्यारा।